Vivahit Mahila ka PAN card आप बायोमेट्रिक बेस्ड किस प्रकार से सीएससी से बना सकते हैं, तो सीएससी से ओटीपी और बायोमेट्रिक बेस्ड दो सुविधा चालू कर दी गई है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर डिजिटल मोड सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आपको नो कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करेंगे, फिर both and physical PAN card पर क्लिक करेंगे, सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट पेज में आपको जो है आपकी पर्सनल डिटेल्स फिल करनी होती है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है टाइटल। टाइटल सेलेक्ट करने के बाद में आपके पास लास्ट नेम है तो आपको यहाँ पर लास्ट नेम टाइप कर देना है। लास्ट और फर्स्ट नेम है तो भी आप टाइप कर सकते हैं। टाइप करने के बाद नेम ऑफ पैन कार्ड वाला नाम आ जाएगा। यहाँ पर आपका बदला हुआ नाम है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो कर लेंगे। नो करने के बाद में यहाँ पर टाइटल के हिसाब से जेंडर आ जाएगा। फिर आपको अपनी जो है डेट ऑफ बर्थ आधार पर जो भी मेंशन है उसको यहाँ पर एज इट इज़ टाइप कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पर आपको कुछ फील नहीं करना है। डिजिटल मोड में ये सभी चीज़ें जो है आपको खाली छोड़ देनी है। यहाँ पर फिर आपको आधार कार्ड नंबर फिल करना है। आधार कार्ड नंबर फिल करने के बाद में री एंटर एक बार आधार कार्ड के नंबर टाइप करने हैं। टाइप करने के बाद में यहाँ पर आपको एनरोलमेंट खाली छोड़ना है और यहाँ पर जो आधार कार्ड में नाम दे रखा है उसी नाम को आपको वापस यहाँ पर एज इट इज़ टाइप कर लेना है। आधार कार्ड जो नाम है यहाँ पर टाइप करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो सेकंड पेज ओपन हो जाएगा। उसमें आपको डॉक्यूमेंट्स डिटेल देखने को मिलती है। इसमें आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है। सिर्फ डॉक्यूमेंट्स में आधार कार्ड की कॉपी यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटो सेलेक्ट है। इन्हें आप कुछ चेंज नहीं करेंगे। मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। जैसे मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपने आईडी के पासवर्ड जो एंटर करेंगे, वैलिडेट पर क्लिक कर लेंगे। पासवर्ड एंटर करने के बाद वैलिडेट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो आपके वॉलेट के पिन है उन्हें आप यहाँ पर एंटर करेंगे और पे पर क्लिक कर लेंगे। जैसे पे पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है नाइन्टी सेवन रुपये पे हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल फिल करनी है। उसमें सबसे पहले आपको अपना जो है देश सेलेक्ट करना है, यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद टेलीफोन मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना है, नहीं आप अपने पैन कार्ड में कौन से मोबाइल नंबर देना चाहते हैं उन मोबाइल नंबर को भी आपको टेलीफोन एंड मोबाइल वाले ऑप्शन में टाइप कर लेना है। एक एक्टिव मोबाइल नंबर आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे। उसके बाद ईमेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी है ताकि उस पर आपको एक पीडीएफ में पैन कार्ड भेजा जा सके। मेल कार्ड आप मेल यहाँ पर आपको एक्टिव मेल आईडी एंटर कर लेनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर पेरेंट्स की डिटेल जो है फिल करनी होगी। पेरेंट्स डिटेल्स में आपको यहाँ पर ऊपर नो रखना है। लास्ट नेम में आपके फादर का लास्ट नेम, ठीक है, यहाँ पर एंटर करना है last name. Last name enter करने के बाद में आपको वापस से फर्स्ट नेम भी एंटर करना होता है।
लास्ट नेम में आप लिख देंगे, उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नेम में लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, ये कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है, मदर नेम में आपको ब्लैंक रखना है, यहाँ पर आपको फादर्स नेम सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाएंगे आपके सामने, ओटीपी और बायोमेट्रिक। तो बायोमेट्रिक चूज़ करना है यहाँ पर, बायोमेट्रिक यहाँ पर चलिए मैं चूज़ कर लेता हूँ। ओटीपी के माध्यम से आपके आधार कार्ड में जो रजिस्टर्ड मोबाइल है उस पर ओटीपी आता है और बायोमेट्रिक मेथड में यहाँ पर आपको सेलेक्ट करके ओके कर लेना। फिर आपकी आरडी सर्विस यहाँ पर आ जाएगी, नहीं आती है डिस्कवर आरडी सर्विस पर क्लिक कर लेना। कैप्चर पर क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे। अब जो कस्टमर है उसका फिंगरप्रिंट आपको यहाँ पर वेरीफाई करना होता है, यानी स्कैन करना होता है। दो से तीन बार ट्राई कीजिए, किसी का फिंगरप्रिंट नहीं आता है तो आपको वापस से कैप्चर पर क्लिक करके दो से तीन बार जो है उनका फिंगरप्रिंट कैप्चर करना है। तो यहाँ पर मैं फिर से वापस उनका जो है फिंगरप्रिंट कैप्चर कर लेता हूँ। दो से तीन बार, चार बार आप ट्राई करिए ताकि उनका जो है बायोमेट्रिक यहाँ पर सक्सेस हो जाए। तो आपको फिर से कैप्चर पर क्लिक करना है, पुट your finger, यहाँ पर कैप्चर देखिए सक्सेस हो चुका है। ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर राइट का निशान आ चुका है। डिक्लेयर करेंगे फिंगरप्रिंट कैप्चर सक्सेसफुली, सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद में जो है आपके एड्रेस की डिटेल्स यहाँ पर ओपन होती है। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड में जो आपका एड्रेस है वो यहाँ पर ऑटो फील्ड हो जाएगा। एड्रेस में आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। ऑफिस एड्रेस जो है उसमें आपको कुछ भी फील नहीं करना है। इनकम ऑफ सोर्स में आप income for other source select कर लेंगे, उनकी कोई इनकम नहीं है दूसरी तो। ठीक है दोस्तों, इनमें से आप चूज़ कर सकते हैं किसी के अदर इनकम हो तो। फिर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपको अदर डिटेल्स में है ना जो एरिया कोड है, एओ टाइप है, रेंज कोड है, ये ऑटोमेटिकली ऑटो फिल हो जाते हैं, इनमें आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। रिप्रेजेंटेटिव एड्रेस में जो छोटे बच्चे होते हैं माइनर, उनका रिप्रेजेंटेटिव एड्रेस फिल किया जाता है, बड़ों का नहीं। ठीक है, यहाँ पर आपको हिम सेल्फ सेलेक्ट करना है, नाम आ जाएगा वेरीफायर का। यहाँ पर जहाँ से आप फिल कर लें उस स्थान का नाम यहाँ पर आपको टाइप कर लेना है। ये टाइप कर लेंगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जैसे ही आप क्लिक कर लेंगे तो आपके सामने एक फिर से पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। लेकिन ये बायोमेट्रिक और ओटीपी बेस्ड में आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। यहाँ पर आधार की कॉपी आप देख सकते हैं ऑटो सेलेक्ट है। फिर सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। उसमें यहाँ पर आपसे आधार नंबर पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर आपको आधार के जो नंबर है उन्हें आपको यहाँ पर एंटर कर लेना है। आधार के नंबर यहाँ पर आपको कंप्लीट एंटर करने के बाद में डिस्कवर बायोमेट्रिक डिवाइस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपकी डिवाइस सेलेक्ट हो जाएगी, कैप्चर पर आपको क्लिक कर लेना। फिर से आपको कस्टमर का फिंगरप्रिंट स्कैन करना है सेकंड केवाईसी के लिए। यहाँ पर आप कस्टमर का फिंगरप्रिंट स्कैन करेंगे।
दो से तीन बार ट्राई कर लीजिए, यदि आप किसी का फिंगरप्रिंट नहीं आ रहा है तो दो से तीन बार आपको ट्राई कर लेना ताकि यहाँ पर फिंगरप्रिंट कैप्चर हो जाए। कैप्चर सक्सेस होने के बाद में टिक मार्क कंप्लीट करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे और सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे सबमिट पे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपकी सेकंड केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी। सेकंड केवाईसी कंप्लीट होने के बाद में कुछ इस प्रकार का मैसेज आ जाएगा, यानी स्लिप आपको 49 ए की स्लिप यहाँ पर मिल जाती है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैच्ड और मेंशन लिखा हुआ होना चाहिए तो आपका पैन कार्ड तैयार हो जाएगा। तो ये तरीका था सीएससी से कि आप बायोमेट्रिक बेस्ड किसी vivahit Mahila ka pan card बना सकते हैं। जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।